Who Moved My Cheese is a Story About Two Little Mice and Two Little Men एक दिन इन चारो को Cheese Station के पास धेर सारा चीज पड़ा मिलता है इस चीज को देखके चारो खुश हो जाते है खासकर Two Little Men उन्हें लगता है कि उनकी खाने की प्रॉलम लाइफ टाइम के लिए सॉल हो चुकी है और उन्हें अभी मैनत करने की जरूत नहीं है वो पूरा टाइम वही पड़े रहते हैं जहां Two Little Mice भेर सारे चीज को लेकर grateful है इसके opposite Two Little Men comfort zone की situation में पहुँच जाते हैं और मैनत करना पूरी तरिके से बंग कर देते हैं कि दिन suddenly वहां पे पड़ा सारा चीज गायब हो जाता है इसे देखके Two Little Mice को कोई हैरानी नहीं होती और वो खाने के तलाश में कहीं और निकल जाते हैं बट जो Two Little Men है उन्हें ये यकिन ही नहीं होता कि उनका चीज अब गायब हो चुका है काफी जी निकल जाते हैं फिर भी ओटीज के इंसेजर में वही पे पड़े हैं Because of comfortable past, they are now fearful about their future The important lesson to learn from this story is nothing is permanent We need to adopt and embrace the change We need to be open for any changes or challenges coming in our way in order to grow and progress in our life